एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोग स्वागत है आपके अपने बैच Aarambh 95 plus में। तो दोस्तों आज है सेकंड डे, तो आज भी हम देखेंगे lesson first the last lesson के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जिसके ऑथर कौन है। लास्ट लेसन जो हमारा चैप्टर है इसके ऑथर कौन है, अल्फांस डॉडेट। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, how did Franz feelings about Mister Hamel and school change. जो स्कूल और मिस्टर हैमल, मिस्टर हैमल और स्कूल में जो परि में जो बदलाव आया उसके लिए, उसके प्रति जो फ्रांज है उसकी फीलिंग्स कैसे हो गई थी। तो चलिए हम आंसर के माध्यम से समझते हैं कि क्या बदलाव हुए, जो बदलाव हुए उसके प्रति जो फ्रांज है उसकी भावनाएँ क्या हो गई थी। तो आंसर है हमारा, Franz was, Franz was now very sad. Franz जो फ्रांज है very sad for Mister Hamel. Franz अब मिस्टर हैमल के लिए क्या है, बहुत दुखी है। क्या मिस्टर हैमल के लिए बहुत दुखी, सैड मीन्स दुखी होना, क्या होता है, दुखी होना, ठीक है। नेक्स्ट लाइन है, he forgot all about his cranky behaviour. Forgot means भूल गया, क्या भूल गया। ऑल अबाउट यानी सब कुछ, about means his, about his मतलब उनके बारे में, उनके क्रैंकी बिहेवियर, क्रैंकी मीन्स कर्कश या मतलब सख्त रवैये, सख्त रवैया, व्यवहार, बिहेवियर मीन्स व्यवहार, क्या होता है व्यवहार, जिनका सख्त व्यवहार था, रवैया था, वह उन उसके सब भूल चुका था, ठीक है। Now he didn't hate school, अब वह, now means क्या होता है, अब ही डिडंट हेट स्कूल, अब वह स्कूल से नफरत नहीं करता था। He made books as his friend, made, make का सेकंड फॉर्म, मेड मीन्स बनाया, अब उसने किताबों को अपने दोस्तों जैसा बना लिया था, ठीक है। आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। तो हमारा सेकंड क्वेश्चन है, how was Mister Hamel dressed on his last day in school. How means क्या होता है, कैसे। How was Mister Hamel dressed means कपड़े पहनना, ऑन his last day अपने लास्ट दिन, स्कूल के अंतिम दिन उन्होंने कपड़े कैसे कपड़े पहने थे। तो आंसर है हमारा, ही में ही Mister Hamel was dressed in his best clothes. Mister Hamel जो हैं उन्होंने अपने ड्रेस्ड मीन्स कपड़े पहनना, his best clothes उन्होंने अपने सबसे अच्छे कपड़े पहने थे। आप इतना भी लिख सकते हैं तो आपको दो नंबर आसानी से मिल जाएँगे। कैसे कि मतलब उन्होंने कैसे कपड़े पहने, तो आपको थोड़ा सा लिख देना कि Mister Hamel was dressed in his best clothes. देखिए आप इस क्वेश्चन से भी आंसर बना सकते हैं। देखिए कैसे, देखिए एक बार फिर से।
देखिए, यहाँ क्वेश्चन है आपका, Mister Hamel dressed on his last day in school, मतलब how was, यहाँ आपको how was हटा के आपको मिस्टर हैमल लिख देना है, यहाँ से ऐसे मिस्टर हैमल लिख देना, फिर आपको वॉज यहाँ ला देना, क्या यहाँ ला देना है, ये बन गया आपका how mister Hamel was. फिर आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पूरी लाइन, सॉरी यहाँ तक ड्रेस तक आपको वही पूरा लिख देना है। आपने लिख दिया, फिर लिख देना है इनकी जगह ऑन लिख देना है his best clothes, ठीक है। आपको थोड़ा सा क्या लिखना है, his best clothes, इसके अलावा आपको कुछ नहीं लिखना है। आपको दो नंबर आसानी से मिल जाएंगे। फिर इसके आगे है he wore beautiful green coat and a frilled shirt. He means वह, मतलब उन्होंने, बी बोर क्या है, बियर का सेकंड फॉर्म, बियर मीन्स कपड़े पहनना। उन्होंने मतलब एक beautiful green coat, beautiful means सुंदर, ग्रीन मीन्स हरी कोट, उन्होंने एक सुंदर सी हरी coat and a frilled shirt, उन्होंने एक झालरदार शर्ट भी पहनी थी, ठीक है। Also he wore a little black silk cap, also means भी, ही बोर उन्होंने मतलब उन्होंने एक छोटी सी, लिटिल मीन्स क्या होता है छोटी सी, ब्लैक मीन्स काले, सिल्क मीन्स रेशमी, कैप मीन्स टोपी, उन्होंने क्या एक छोटी सी काली रेशमी टोपी भी पहनी थी। तो उन्होंने कैसे कपड़े पहने थे, तो उन्होंने बहुत ही सुंदर अपने सबसे अच्छे कपड़े पहने थे। He wore little, sorry he wore beautiful green coat, उन्हें एक सुंदर सा हरा coat and a frilled shirt, और उन्होंने एक झालरदार शर्ट भी पहनी थी। Also he wore a little black silk cap, और उन्होंने साथ ही एक छोटी सी काली रेशमी टोपी भी पहनी थी। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि मिस्टर हैमल ने अपने स्कूल के अंतिम दिन में कैसे कपड़े पहने थे, तो आपको यही लिख देना है, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वाई वर, चलिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है why were the villagers sitting at the back of the class. Why means क्यों, वर आपके पास की पहचान हो गई, the villagers यानी जो गांववासी हैं, ग्रामवासी हैं, सिटिंग मीन्स बैठे हुए थे, at the back of the class, जो गांववासी हैं, जो ग्रामवासी हैं वो कक्षा में पीछे की बेंचों पर क्यों बैठे थे। तो चलिए आप, आपको बताना है कि क्यों बैठे थे। तो चलिए आंसर पता करते हैं क्यों बैठे थे गांव वाले कक्षा में पीछे। The villagers, the villagers were sitting at the back of the class, जो गांव वाले हैं, देखिए आपके क्वेश्चन से पूरा एक लाइन आप बना सकते हैं। देखिए कैसे, the villagers sitting at the back of the class, आपको पूरा यहाँ से यहाँ तक वही सब चीज़ें लिख देनी है। यहाँ क्या करना है, थोड़ा सा बर यूज कर देना है, ये जो पहले था इसे आपको यहाँ बाद में यूज कर देना। क्या लिखना है, the villagers were sitting at the back of the class, जो गाँववासी हैं कक्षा में पीछे बैठे थे।
ठीक है। They wanted to show, they wanted to show their sympathy and respect. They means way, wanted means चाहते थे, टू शो, शो मीन्स दिखाना, क्या दिखावा करना है, दिखाना। There means अपनी या उनकी, सिंपैथी यानी सहानुभूति, एंड रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट मीन्स क्या होता है, सम्मान। जो गांववासी हैं कक्षा में कक्षा में पीछे बैठे थे क्योंकि वो दिखाना चाहते थे अपना, अपनी सहानुभूति और रिस्पेक्ट ऑफ एम हैमल, किसके लिए, एम हैमल के लिए, जो the teacher for his forty years of faithful service, जो एम हैमल टीचर हैं उनकी फेथफुल जो चालीस साल उन्होंने निष्ठावान अपनी ड्यूटी की है, उसके, उसके प्रति क्या रिस्पेक्ट और सिंपैथी दिखाने के लिए जो गांववासी आए हुए थे और बैठे हुए थे क्लास के कक्षा के पीछे। They had, they had also, they had, sorry, they had also come, वे इसलिए भी आए थे to the country and the French language that was theirs no more, और अब वो इसलिए भी आए थे अपने देश के लिए और अपनी फ्रेंच लैंग्वेज के लिए, फ्रेंच जो भाषा है अपनी फ्रेंच भाषा के लिए, जो that mean जो कि देयर्स नो मोर, जो अब उनकी नहीं रही। तो गांववासी किस लिए आए थे, कक्षा में पीछे बैठे हुए थे, तो गांववासी इसलिए आए थे कि मिस्टर हैमल जो टीचर हैं उनकी फेथफुल जो चालीस साल उन्होंने फेथफुल अपनी सर्विस की है, उन सेवा की है, उसके प्रति क्या सहानुभूति और सम्मान दिखाने के लिए, और साथ ही साथ जो अब उनकी कंट्री, जो उनकी कंट्री है, देश है और उनकी जो भाषा है फ्रेंच लैंग्वेज, उसको, उसके प्रति क्या रिस्पेक्ट दिखाने के लिए जो अब उनकी नहीं रही। नेक्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Golden Dreams Coaching Class को सब्सक्राइब नहीं किया, तुरंत जाइए और बटन, सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए और ज्वाइन करिए हमारे पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप को, जिसमें हम आपको डेली प्रोवाइड कराएंगे स्पेशली इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जिसमें आपको हमेशा डाउट रहता है। एवं साथ ही साथ हम आपको प्रोवाइड कराएंगे हैंड रिटन नोट्स एवं सभी जो प्रीवियस, जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हैं उनके आंसर सॉल्यूशन कराएंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who was, who did M Hamel blame for the students poor performance in study. Who means मतलब किससे, यहाँ किससे बताया गया है, यहाँ कौन से नहीं क्वेश्चन क्या है, किससे मिस्टर हैमल जो है, मिस्टर हैमल ब्लेम मीन्स क्या होता है, आरोप लगाना, क्या करना है, आरोप लगाना।
फॉर स्टूडेंट्स पुअर परफॉर्मेंस, जो स्टूडेंट्स की पुअर परफॉर्मेंस है, मतलब उनकी जो परिस्थिति है, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं जो पढ़ने में उनकी स्थिति है, जो उनकी गंभीर हालत है पढ़ाई के प्रति, उसके लिए जो मिस्टर हैमल हैं उन्होंने किससे आरोपित किया है। तो चलिए जानते हैं किससे मिस्टर हैमल ने आरोपित किया है। देखिए आपके पूरे क्वेश्चन से आंसर बना है। देखिए कैसे, देखिए मिस्टर हैमल, यहाँ मिस्टर हैमल है, ब्लेम, ब्लेम्ड, यहाँ ब्लेम था तो यहाँ ब्लेम्ड कर दिया गया। द पेरेंट्स, यहाँ थोड़ा सा आपको ऐड कर देना क्या, द पेरेंट्स एंड हिमसेल्फ, आपको थोड़ा सा दो वर्ड यूज कर देना क्या, द पेरेंट्स एंड हिमसेल्फ। फिर वही चीज़ें आपको लिख देनी है यहाँ से, for the students poor performance in study. बस आपको थोड़ा सा क्या ऐड करना है, द पेरेंट्स एंड हिमसेल्फ। चलिए इसका मीन समझते हैं। जो मिस्टर हैमल हैं, हैमल हैं, उन्होंने बच्चों के जो जो बच्चों की पढ़ाई के प्रति, जो पढ़ाई में जो गंभीर हालत है पढ़ने के प्रति, उसके लिए मिस्टर हैमल ने किसको ब्लेम किया है, तो पेरेंट्स, जो उनके अभिभावक है, बच्चों के अभिभावक है, और खुद को क्या किया है, आरोपित किया है। ठीक है। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं हमारे पर्सनल ग्रुप से जुड़ने के लिए तो तुरंत आप कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर, आप कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर जिसमें आपको सभी जानकारियाँ मिल जाएंगी। ठीक है, आपके सामने आ चुका है सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो आपके पूरे जो कितने भी क्वेश्चन मैंने करा है इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। क्या है, how did, how did Mister Hamel praise in the French language. How means कैसे, मिस्टर हैमल, प्रेज मीन्स क्या होता है, प्रशंसा करना। क्या होता है, प्रशंसा करना, प्रशंसा करना इन द फ्रेंच लैंग्वेज। जो मिस्टर हैमल है उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज की कैसे प्रशंसा की है, चलिए जानते हैं उन्होंने कैसे प्रशंसा की है बच्चों के सामने, अपने स्टूडेंट्स के सामने फ्रेंच भाषा की। ही टोल्ड द स्टूडेंट्स, उन्होंने बच्चों को बताया, ही टोल्ड द स्टूडेंट्स, उन्होंने बच्चों को बताया that French is the most beautiful language in the world. जो फ्रेंच भाषा है दुनिया की मोस्ट, दुनिया की सबसे सुंदर भाषा है। ब्यूटीफुल मीन्स क्या होता है, सुंदर। इन द वर्ल्ड, जो दुनिया की सबसे खूबसूरत भाषा है कौन सी है, फ्रेंच लैंग्वेज है, फ्रेंच भाषा है। He also said that it was the clearest and the most logical language.
ही मीन्स उन्होंने ऑल्सो मीन्स भी सेड मीन्स बताया that it was the clearest clear की थर्ड से क्लियर की सुपरलेटिव डिग्री है क्लियरेस्ट यानी सबसे, उन्होंने यह भी बताया कि दुनिया क्या है, सबसे क्लियरेस्ट सबसे स्पष्ट and the most logical language और सबसे तार्किक भाषा है। तो उन्होंने कैसे प्रशंसा की? तो उन्होंने बच्चों को बताया कि जो फ्रेंच भाषा है, दुनिया की सबसे सुंदर भाषा है, दुनिया की क्या है, सबसे सुंदर भाषा है। और उन्होंने यह भी बताया कि जो फ्रेंच भाषा है, सबसे सरल और स्पष्ट भाषा है एवं साथ ही साथ इसके साथ क्या है, लॉजिकल मीन्स तार्किक भाषा है, किसे हम इसे जिसे हम तर्क संगत युग से पढ़ सकते हैं। आशा करती हूँ आपको ये सभी क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही, तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care.